होगी। यार भगवान श्री राम खुद उस सिंहासन में बैठने से पहले ना चौदह वर्ष का वनवास झेल के आए थे। तो जब भगवान होके चौदह वर्ष का वनवास खुद झेल के आए थे, हमने साठ लाख रुपए निकाल लिया है।
हम तो आम इंसान।
आप देखो, हमने साठ लाख रुपए निकाल लिया और अभी भी हमारे पास तैंतालीस लाख रुपीस है हमारे अकाउंट। फाइनेंशियल फ्रीडम की वीडियो बनाया तो काफी लोगों के प्रश्न पहले से भी कुछ लोग आए थे, कुछ इसके बाद कुछ लोगों के प्रश्न आने लगे कि सर मुझे ना ये SWP का बता दो। सबसे अच्छी बात है कि बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आए कि मेरे पास 25 लाख 50 लाख रुपए हैं, ऐसी कहां इन्वेस्ट करना है कि मुझे रेगुलर इनकम आए और मेरी जो इनकम जो मैंने डाला है, जो मैंने डिपॉजिट किया है, वहां से भी इंटरेस्ट मुझे मिलता रहे। मतलब कह सकते हैं कि भाई साहब बिना सैलरी के जिंदगी भर कमाई, मतलब एक ऐसी जगह आपको पैसा इन्वेस्ट करना है, आपने इन्वेस्ट किया और आपको जिंदगी भर सैलरी मिलनी है। ये पावर है भाई MUTUAL FUND SIP का। इसलिए मैं हमेशा कहता था कि आप अगर इन्वेस्ट बहुत पहले चालू कर दिए होते तो आज आपकी हो सकता है कि वैल्यू 20-25 लाख, 50 लाख, 70 लाख, 1 करोड़ तक बन जाती है। लेकिन अगर SWP के माध्यम से उतना पैसा आपके पास नहीं है तो भाई साहब सबसे पहले आपको ना SIP तो करनी ही करनी होगी। यार भगवान श्री राम खुद उस सिंहासन में बैठने से पहले ना चौदह वर्ष का वनवास झेल के आए थे। तो जब भगवान होके चौदह वर्ष का वनवास खुद झेल के आए थे, हम तो आम इंसान हैं, तो क्यों ना हम पंद्रह साल थोड़ी मेहनत करके, अगर ये फॉर्मूला आप जानते हो पंद्रह रेशियो पंद्रह का, आपको पता है कि अगर पंद्रह हजार प्रति महीने पंद्रह सालों के लिए इन्वेस्ट करते हो SIP MUTUAL FUND में, आपकी वैल्यू वन करोड़ बन जाती है। ठीक है ना। अब कहानी वहां से चालू होती है। SWP मतलब होता है भाई साहब सिस्टमैटिक विड्रॉल प्लान। SIP में हर महीने पैसा डालते हैं, SWP में हर महीने पैसा हमारे अकाउंट में आता है, हम निकालते हैं। ठीक है ना। अगर SWP माध्यम से आपने कर लिया, एग्जाम्पल आपको समझाता हूं बहुत अच्छे से, जहां आपको देखने को मिलेगा। सपोज ये मान के चलो एक ऐसी टंकी है जिसमें बहुत सारे पैसे हैं, ठीक है, मान लो वन करोड़ है। अब एक यहां नल लगा हुआ है कि आराम से पैसे पूरे आपको मान के चलो आपको महीने का पचास हजार चाहिए, ये पचास हजार आपको हर महीने मिलते रहेंगे और साथ ही साथ यहां जो आपके वन करोड़ हैं ये भी बढ़ते रहेंगे। This is the power of SWP, इसको बोलते हैं सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान। ये बेसिकली ग्रो एप्लीकेशन बहुत सारे नहीं आए, लेकिन एएमसी के वेबसाइट में जाके कर सकते हो, मनी कंट्रोल की वेबसाइट है वहां जाके कर सकते हो, SWP का प्लान वहां होता है। हाँ, हो सकता है कुछ बैंक भी कर रहे हो, लेकिन आज की वीडियो में बताऊंगा बेसिकली जो बता ही रहा हूं आपको कि सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान अगर करना हो तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जा सकते हो, वहां प्लान कर सकते हो, पूछ सकते हो कि SWP का प्लान कैसा हो रहा है। और इंपॉर्टेंट है, फंड बताने जाने वाला हूं आपको कि कौन सा ऐसा फंड है जिसमें आप कंटिन्यूअस अगर प्लान करते हो तो बहुत अच्छा इसमें पैसा बन जाता है। तो स्टार्ट करते हैं, आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूं कि अगर आप SWP के माध्यम से प्लान करते हो, क्योंकि क्वेश्चन आया था, क्वेश्चन क्या था कि सर मेरे पास जो है ना 50 लाख रुपए है और हर महीने की मुझे इनकम करना है, तो आप मुझे बताइए कि ऐसा हम क्या कर सकते हैं, क्या प्लान कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये प्लान है, वही मैं आपको बता रहा था कि जो प्लान आपका बेसिकली करना होगा वो आपको प्लान करना होगा SWP का। बेसिकली हमने देखा कि SIP मतलब हर महीने पैसे हम डालते हैं और SWP मतलब क्या होता है कि हर महीने पैसे हम वहां से निकालते हैं, करेक्ट। तो जैसा मैंने आपको बताया था फॉर्मूला अपना 15 15 15 का फॉर्मूला, तो अगर ये फॉर्मूला आप अप्लाई करते हो लास्ट 15 ईयर्स के लिए तो 1 करोड़ की वैल्यू बन जाती है। तो मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि अगर 1 करोड़ की वैल्यू बनती है तो हमें हर महीने कितने मिलते हैं। जहां हमारा मकसद है कि भाई साहब मुझे ना 70,000 मुझे हर महीने चाहिए। अब सोचो, आपको ये पता चल गया होगा कि मेरा पहला टारगेट 1 CR करने का है, करेक्ट कर लिया। जैसे 1 CR किया आपने अप्लाई कर दिया SWP plan के लिए। AMC के वेबसाइट चले जाओ, बैंक जाके पता कर सकते हो SWP का प्लान वो लोग कर रहे हैं। अब आपने कर लिया, अभी मैं बताऊंगा कि कौन से फंड में कर सकते हो, उस फंड में इन्वेस्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं रहती है। अब हमारा टारगेट है कि भाई साहब मेरे पास 1 CR आ गए, मैंने इन्वेस्ट कर दिया और मुझे हर महीने 70,000 चाहिए। अब 70,000 महीने चाहिए, हमने कर दिया। मैं रिटर्न मिनिमम से मिनिमम ऐसे फंड में इन्वेस्ट करूंगा जो फंड बहुत ही कम रिस्की हो और जिसका मैक्सिमम पैसा अगर मार्केट में जा रहा हो तो 40% हमारा बॉन्ड्स में जा रहा हो, गवर्नमेंट स्कीम में जा रही हो, ताकि अगर मार्केट गिरे भी तो भी वहां अच्छा पैसा मिलता रहे। तो मिनिमम ऐसे फंड में इन्वेस्ट करूंगा जहां मुझे 12% महीने का मिलता रहे। 12% मतलब ईयरली मिलता रहे, सॉरी महीने का नहीं, ईयरली 12% हमें मिलता रहे। अब देखो मैंने यहां सिंपल कैलकुलेशन लगाई है आपके सामने, मैंने वो देख दूंगा, डिस्क्रिप्शन लिंक डाल दूंगा, आप वहां चेक कर लेना। SWP calculator आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हो। मैंने 1 करोड़ डाला, मुझे मंथली चाहिए 70,000, expected return 12% for the period of 10 years, आने वाले 10 सालों आप बढ़ा भी सकते हो, यहां 15 साल कर सकते हो, 20 साल कर सकते हो। अब देखो मैंने कैलकुलेट किया, मेरे पास मैं हर महीने 70,000 रुपए निकाल रहा हूं। सोचो हर महीने 70,000 रुपए मैं निकाल रहा हूं, क्योंकि अब आज मेरे पास 1 CR हो गए हैं, फाइनेंशियली फ्री लाइफ में जी रहा हूं, मुझे अब टेंशन नहीं है कि आने वाले समय में क्या होगा। मेरे पास फिक्स इनकम आ रही है, मैं अपनी मर्जी का काम कर रहा हूं, बस मुझे महीने का कुछ 70-80 हजार महीने चाहिए। आप यहां बढ़ा भी सकते हो। देखो अगर महीने का आप बोलोगे ना सर कि मैं महीने का 1 लाख रुपए निकालना चाह रहा हूं, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, अगर महीने का 1 लाख भी आप निकालना चाहोगे, निकालना चाहोगे तो भी आपका बैलेंस 86 लाख तो भी आपके अकाउंट में रहेगा, 86 लाख तो भी आपके अकाउंट में रहेगा। आने वाले समय में 10 सालों के बाद आप 1.2 करोड़ रुपए निकाल चुके रहोगे। सोचो, क्योंकि आप हर महीने 1 लाख रुपए ले रहे हो।
कितनी शानदार है ये स्कीम, लेकिन इस स्कीम के पहले आपको इन्वेस्ट बहुत करना जरूरी है, वन करोड़ की वैल्यू टच करना बहुत जरूरी। जब वो अचीव करोगे इसके बाद आपको ये सिंपल अप्लाई करना होगा। अब बोलोगे सर ठीक है आपने बता दिया बहुत अच्छा है, लेकिन अगर मेरे पास पचास लाख है, जैसे क्वेश्चन ही आया था कि सर मेरे पास मान लो पचास लाख रुपए है, ठीक है, इकाई दहाड़ी सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, पचास लाख है मेरे पास, मैं महीने का मुझे महीने की फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ निकाल निकालनी है, क्योंकि मुझे ना महीने का ऐसा चाहिए कि पचास हज़ार मेरे पास आता रहे और मेरा खर्चा चलता रहे, बाकी जगह से पैसे थोड़े बहुत बना रहा हूं। ठीक है, अच्छी बात है, आपने कर दिया। बारह परसेंट रिटर्न बहुत ही मिनिमम होता है, जो मैंने डाल दिया कि बारह परसेंट ज्यादा मिलेगा तो और अच्छा आपका रिटर्न बनेगा, लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि हमें मिलता रहे पैसा और जो मेरा पैसा ऑलरेडी है उस स्कीम में वो भी पैसा बढ़ता रहे। ठीक है, चलो कैलकुलेट करते हैं। कैलकुलेट हम जैसे हमने किया, हमने साठ लाख रुपए निकाल लिया है। आप देखो हमने साठ लाख रुपए निकाल लिया और अभी भी हमारे पास तैंतालीस लाख रुपीस है हमारे अकाउंट में। सोचो तैंतालीस लाख रुपीस हमारे पास अभी भी है और हमने कितना निकाल लिया, हमने निकाल लिया है साठ लाख रुपीस हमने निकाल लिया है। तो ये होती है ताकत किसकी, SWP की ताकत होती है, जिसको कहते हैं सिस्टमैटिक विड्रॉल प्लान। अब बोलोगे सर कौन कौन से फंड है, क्योंकि वही बताना मेरे लिए बहुत जरूरी है कि कौन कौन से फंड में इन्वेस्ट करना, सो that आप उस फंड में इन्वेस्ट कर सकते हो। ठीक है ना, तो उस फंड में चलो हम देखते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट फंड है वो, जो आप लोग नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट भी ले लेना कि ऐसे कौन से फंड है जिसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। तो मैं बोलूंगा या तो आप करो मिड कैप के फंड में जो थोड़ा रिस्क ले सकते हैं, और जिनको बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना वो हाइब्रिड फंड कोई भी ले सकते हो। हाइब्रिड फंड मतलब क्या होता है, थोड़ा बहुत पैसा इक्विटी मार्केट में जा रहा है और थोड़ा बहुत पैसा किस में जा रहा है, इक्विटी प्लस गवर्नमेंट्स की स्कीम में जा रहा है। मतलब 60 और 40 का रेशियो है यहाँ, 60% इक्विटी में जाता है, 40% किस में जाता है हमारा गवर्नमेंट में, स्कीम बॉन्ड्स में आपका पैसा बेसिकली जाता है। ठीक है, अब मिड कैप कैटेगरी देखो तो मिड कैप में HDFC mid cap में जा सकते हो, ओवरऑल रिटर्न 20% मिला है, लेकिन मैं नहीं मानता, मैं तो 15% नहीं 12% लेके चल रहा हूं। ठीक है, तो HDFC कर सकते हो, कोई मिड कैप में SBI Magnum mid cap कर सकते हो, 20% मिला है। अब जो हो कुछ लोग बिल्कुल रिस्क नहीं लेना चाहते, हाइब्रिड फंड में जा सकते हैं, है ना। तो हाइब्रिड फंड देखो बहुत सारा हाइब्रिड आपको मिला, एसपीटी इक्विटी हाइब्रिड फंड, इसने भी लगभग आपको 15% का रिटर्न दिया है। तो अगर किसी फंड ने 15% का रिटर्न दे देगा तो देखो कमाल की बात हो जाएगी, आपका रिटर्न और ज्यादा हो जाएगा, जो भी आपका पैसा वहां है और हो जाएगा। मैं आपको दिखाता हूं कि अगर आपको 15% मिलने लगेगा, देखो क्या कमाल की बात होगी, 15% मिलेगा तो आप 60 लाख निकाल चुके रहोगे तो भी आपका बैलेंस 70 लाख रहेगा उसमें। तो कितनी शानदार बात है। ये सारा चीजें हैं जो मैं आपको बताना चाह रहा था कि जब भी आप इन्वेस्ट करो आप प्रॉपर प्लानिंग करो, टारगेट बनाओ और यस पेशेंस, धैर्य और त्याग प्लस मेहनत, चारों चीज करनी होगी my dear friend, तब जाके कुछ समय बाद आप ये SWP के लिए एलिजिबल हो जाओगे, तब से आपको हर महीने की सैलरी टाइप के जो पैसे हैं वो मिलते रहेंगे, राइट। बाकी वीडियो कैसी जरूर बताना, चैनल पे नए आए हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वीडियो कैसी लगी दोस्तों को बताओ, लाइक करो अगर आपको पसंद आई होगी तो, क्योंकि जो भी आपका प्यार है कमेंट सेक्शन में मेंशन करो। एंड Instagram में फॉलो कर सकते हो, Facebook में फॉलो कर सकते हो, वहां भी रील्स मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ एक एक मिनट के, सो that आपको कम टाइम पे ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिल सके। STOCK MARKET के लिए बेसिकली मैंने कोशिश की है कि आपको बहुत आसान भाषा में मैंने, मैंने चैनल बना रखा है और बहुत वीडियो आसान भाषा में है, तो वो भी आप चेक कर सकते हो, देख सकते हो, राइट। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।